IPO में इन्वेस्ट करना लाभदायक और नुकसानदायक दोनों है। IPO में इन्वेस्ट करना आज के समय में हर कोई चाहता है, लेकिन कई बार कंपनी के IPO में इन्वेस्ट करना जोखिम भरा लगता है, क्योंकि कई कंपनियों की लिस्टिंग इतनी दमदार साबित नहीं होती है। मार्केट में टाटा टेक्नोलॉजी कंपनी ने एक नया बवाल मचा कर रखा है और इसके बाद एक और टेक्नोलॉजी कंपनी अच्छा प्रॉफिट देने की तैयारी कर रही है। पहले दिन इतना ज़बरदस्त रिस्पांस मिलने के बाद दूसरे और तीसरे दिन भी अच्छा रिस्पांस मिला है। प्रॉफिटेबल IPO. ये कंपनी IPO के माध्यम से स्टॉक मार्केट से एक बड़ी रकम वसूल करने वाली है, जिससे कंपनी आगे चलकर इसी पैसे को अपने बिजनेस में लगाने वाली है। इस टेक्नोलॉजी कंपनी का IPO 1 दिसंबर को ओपन हुआ था और इसकी क्लोजिंग 4 दिसंबर को है, लेकिन ग्रे मार्केट में इस कंपनी के स्टॉक में काफ़ी अच्छा खास रिस्पांस दिया है, जिससे उम्मीद जताई जा रही है कि कंपनी की लिस्टिंग दमदार साबित हो सकती है। कौन सा है IPO? स्टॉक मार्केट में लगातार दिसंबर के महीने में भी कई कंपनियों के IPO देखने के लिए मिल रहे हैं। टाटा टेक्नोलॉजी के बाद इस टेक्नोलॉजी कंपनी में सभी की नज़र थी और अधिकतर लोगों को IPO में इन्वेस्ट करने का मौका मिल गया, क्योंकि इससे पहले कुछ लोगों ने टाटा टेक्नोलॉजी कंपनी में इन्वेस्ट किया था और कुछ लोग टाटा टेक्नोलॉजी कंपनी के स्टॉक में इन्वेस्ट नहीं कर पाए थे। बता दें, हम बात कर रहे हैं नेट एवेन्यू टेक्नोलॉजीज IPO की। नेट एवेन्यू टेक्नोलॉजीज कंपनी ने IPO एंकर के माध्यम से पहले ही अच्छा खासा पैसा जुटा लिया है। जानकारी के अनुसार यह टेक्नोलॉजी कंपनी IPO लाने से पहले लगभग दो करोड़ रुपए एकत्रित कर चुकी है। इस कंपनी के एक लॉट में 8000 शेयर को रखा गया है और प्राइस बैंड की बात करें तो ये करीब सोलह रुपये से लेकर अठारह रुपये के बीच निर्धारित किया गया है। इसके अनुसार इन्वेस्टर को लगभग कम से कम एक लाख चौवालीस हज़ार रुपये इन्वेस्ट करने होंगे। नेट एवेन्यू टेक्नोलॉजीज कंपनी का स्टॉक ग्रे मार्केट में सात रुपये की प्रीमियम में ट्रेड कर रहा है। इसका मतलब है कि कंपनी की लिस्टिंग अड़तीस प्रतिशत ज़्यादा की हो सकती है। बारह दिसंबर को लिस्ट होने वाली है। एवेन्यू टेक्नोलॉजीज कंपनी के IPO को पहले दिन चौदह गुना सब्सक्राइब किया गया था और दूसरे दिन चौवन गुना सब्सक्राइब किया गया। लगातार इस कंपनी को मार्केट में बहुत अच्छा रिस्पांस मिल रहा है। एवेन्यू टेक्नोलॉजीज कंपनी के बारे में भी लगातार एक्सपर्ट के द्वारा नई नई स्टेटमेंट सामने आ रहे हैं। डिस्क्लेमर, Equity News का विजन भारत में वित्तीय साक्षरता को बढ़ावा देना है। हम जो सामग्री पोस्ट करते हैं वह विशुद्ध रूप से शिक्षा और मनोरंजन के उद्देश्य से है। हम सेबी पंजीकृत वित्तीय सलाहकार नहीं हैं, इसलिए हम कोई निवेश या वित्तीय सलाहकार सेवाएं प्रदान नहीं करते हैं। आप अपने पैसे और अपने फैसलों के लिए पूरी तरह जिम्मेदार होंगे। कृपया अपने वित्तीय निवेश के लिए किसी सेबी पंजीकृत वित्तीय सलाहकार से परामर्श लें।